नमस्कार में उप्रिया बिहारी नियूज में आपका स्वागत है चुले जानते हैं देश विदेश की कुछ प्रमुख खबरों को आज से शुरू हो गया सावन का पहला सोमबार आज से सावन के शुरुवाथ हो चुकी है आज से ही भाग्वाद शुरू हो गया है इस पूरे महीने शिव भक्त महा देव की पुझा अर्चना करते हैं ऐसा करने से भक्तों की सभी मनुकामनाई भी पूरी होती है एस सावन का महीना आज से यानि 6 जुलाई से शुरू हो चुका है हाला कि सावन में सोमवार का महत वेखास माना जाता है सावन के महीने में हर सोमवार को कुमारी लड़किया व्रत करके जीवन साथी पानी की मनुकामना करती है वहीं सुहागिन महिलाएं अपने पती की सफलता और लंबी आयू के लिए सावन सोमवारी का पालन करती है जानकारों की माने तो यह कहा जाता है कि इस वरत के प्रभाव से धन, विद्य, ज्यान और परिवार में सुख, शान्ती मिलती है श्यामा प्रसाद मुखर जी की जयनती पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी समेट सभी वरिष्ट नेताओं ने दी श्रधांजरी आज श्यामा प्रसाद मुखर जी की जयनती पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी उप्रास्टरपती एमवेग गया नाइडू समेट अन्य नेताओं ने उन्हें श्रधांजरी अर्पित की है जिसके तहट प्रधान मिंद्री नरेंद्र मोधी ने कहा है कि श्यामा प्रसाद ने भारत की एकता को आगे बढ़ाने के लिए सासी प्रयास किये है वहीं डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर जी को उनकी ज्यनती पर नमन करता हूँ वो एक सच्वे देश भक्त है उन्होंने भारत के विकास के लिए बड़ा योगदान दिया है मुखर जी ने भारत की एकता को आगे बढ़ाने के लिए कई प्रयास भी किये हैं उनके विचार और आदर्श देश भर में लाखों लोगों को ताकत देते हैं वहिए उप्रास्ट्रपती एमबंक कया नाइडू ने भारतिये जनसंग के संस्थापक स्ष्यामा प्रसाद मुखर जी को उनकी जएंती पश्रधांज लिए अरपत करते वे कहा है इन्हें हॉर्वर्ट के बिजनस स्कूल में फेलियर के तौर पर बताया जाएगा इतना ही नहीं रावल गांधी ने इसके साथ ही प्रधानमिट्री नरेंद्र मोधी का एक वीडियो भी शेयर किया है कि COVID-19 के खिलाफ चारी जदो जहत को 21 दिनों में हम जीत जाएंगे वीडियो में दिखाए गया है कि COVID-19 से जारी जदो जहत 100 दिन से उपर हो गया है जबकि भारत तीसर नंबर पर पहुँच गया है वेग्यानिकों ने हवा के माध्यम से COVID-19 के फैलने का किया दावा COVID-19 का असर लगाता बड़ी तेजी से बढ़ता ज़ार है वही अब वेग्यानिकों ने यह दावा किया है कि COVID-19 का प्रभाव हवा के कारण भी ज्यादा फैलता है जिसके परणाम सुरूप अभीर भार वाले एलाके में बिना मास के खुले हवा में घूमना भी आपके लिए हानिकारग सावित हो सकता है 32 देशों के 249 वेग्यानिकों ने अपनी रिसर्च में पाया कि COVID-19 के छोटे छोटे कंड हवा में भी जिन्दा रहते हैं और वे लोगों को प्रभावित कर सकते हैं हाला कि डबलू अचों ने इस बात से साफ इंकार कर दिया है इससे पहले विश्व स्वास्त संगठर ने COVID-19 के फैलने के तरीकों को साफ करते वे कहा था कि कोरोना का संक्रमन हवा से नहीं फैलता या सिर्फ थूग के कारण ही फैलता है ऑक्टूबर महीने से अयोधिया में भवे राम मंदिर के निर्मान का काम हो सकता है शुरू दशकोब बात अयोधिया राम मंदिर के निर्मान के अनुमती मिलने के बाद COVID-19 ने इसके निर्मान कारे में बाधा डाल दी है लाकि बहुँ प्रसिक्षित निर्मान ऑक्टूबर में शुरू होने की उमीद उचत आई गई है सावन भादो और कुवार के इन तीन महीनों में अब कोई शुब काम शुरू नहीं हो सकता है इसलिए अब ऑक्टूबर में पढ़ने वाले शर्दिये नवरात्र में ही मंदर निर्मान के लिए शुरू नियास पूजन की विश्वे हिंदु परिशत के सूत्रों नहीं हसंके दे दिया है COVID-19 के मामले में भारत में रूस को छोड़ा पीछे भारत में COVID-19 के मामले बड़ी तेदी से बढ़ते जार हैं जिसके बाद आकड़े और उससे भी ज्यादा आगे पहुँचके है जिसके बाद WHO ने अपनी चिंता जाहिर की है मिली जानकारी के अनुसार बीते दिन दुनिया भर में संक्रमन के 1,80,000 नए मामले सामने आए हैं उसके बाद कुल में अलाकर मामले बढ़कर 1,15,000,000 से ज्यादा हो गया है बीते 24 घंटे में 36,60 लोगों की जान जा चुकी है जिसके बाद जानकावाने वालों की संक्या 5,36,000 से ज्यादा हो गई है जिस पर WHO ने साफतोर पर कहा है कि कुछ देशों में COVID-19 की सिती सुधरने के बजाए और तेजी से फैल रही है और जैसे जैसे पावंदिया घटाई जा रही है संक्रमन की दूसरी लहर देखी जा रही है जिसमें भारत का नाम भी शामिर है कुछ देशों में संक्रमन का सबसे बुरा दौर आना अभी भी बाकी है इसलिए सबी देश अपनी सूझ पूझ के साथ नियमों का पालन करवाए प्रियांका गांधी वाडरा के 35 लोधी स्टेट मंगला बीजेपी नेता को हुआ आवंटित लूटियन जोन में स्थित प्रियांका गांधी वाडरा रहती है उस बंगले को भाशपा के राश्ट्रे मीडिया प्रमुख और राजुसवा सदस से अनेल बलूनी को दे दिया गया है किंद्रिय आवास और शहरी मामलों के मंत्राले के एक अधिकारी ने इस बात की जौनकारी भी साज़ा कर दी है मंत्राले ने एक जुलाई को प्रियांका गांधी के बंगले का आवंटिन कैंसल करते वे कहा था कि वो स्पीजी सुरक्षा वापस लिये जाने के बाद आवासी सुविधा पानी की हकतार नहीं है सरकार ने कॉंग्रिस की महास्तरचिफ को एक अगस तक मौझूदा आवास 35 लोधी स्टेट खाली करने को कहा है केंद्री आवास और शहरी मामलों के मंत्राले के एक अधिकारी ने बताया किया निल बलूनी के अनुरोध पर उन्हें प्रियांका गांधी का बंगला अवंटित किया गया है उसके बाद कॉंग्रिस नेता ने बंगला खाली करने पर उन्हें उनका अधिकार सौप दिया जाएगा टिड़ी रोधी अभियान के लिए वायुसेना आई सामने जो हाई तरफ भारत में COVID-19 ने सब की परिशानी बढ़ा रखे है वहीं दूसरी तरफ टिड़ी ओ ने भी किसानों और भारत सरकार दोनों की परिशानी बढ़ा दी है हाला कि अब किसानों की मदद के लिए भारती वायुसेना ने जिम्मेदारी उठाई है जिसके तहट भारती वायुसेना ने टिड़ी रोधी अभियान के तहट रविवार को अपने 2MI-70 हेलिकॉप्टर लगा है इन हेलिकॉप्टर ने जोधपूर के ओसिया उपमंडल में 4 वर किलोमेटर के इलाके में मिस्टरन का छुरकाव भी किया है जोधपूर जोला प्रसाशन के आगरह के बाद वायुसेना ने रविवार को अपने हलिकॉप्टर लगाए है और टिडियो के बड़े दल को भगाने में किसानों की मदद की है क्योंकि यह दल श्रनिवार को जोधपूर के भीकम कोर गाउं पहुच गया थे भारत का पहला सोशल मीडिया एलिमेंस को किया गया लॉंच आत्मिर्भर भारत अभियान के तहट भारत का पहला सोशल मीडिया एलिमेंस को लॉंच कर दिया गया है जिसे उपरास्ट्रपती वेंक कया नाईडू ने खुद लॉंच किया है नई दिल्ली में उप्राश्रुपती एम्वेक गया नाईडू ने बीते दिन वीडियो कॉन्फरेंसिंग के ज़र ये भारत के पहले सोशल मीडिया अप्लिकेशन को लॉंच किया है जिसके बाद उन्होंने का आए कि आतनिर्वर भारत अभियान की दिशा में एक महतरपून कदम है आतनिर्वर भारत बनाने के लिए आवाहन करने का उदेशिस संग्रक्षन वाद या अलगावाद को बढ़ावा देना नहीं केरल में COVID-19 से वजवाव के दिशा निर्देश को अगले एक साल तक के लिए लागू कर दिया गया है मिडली जानकारी के अनुसार केरल सरकार की नई गाइडलाइन के अनुसार मास्क और सामाजिक दूरी के नियमों का पालन जुलाई 2021 तक लागू रहेगा बिना सरकारे इजाज़त के कोई भी आयो जो नहीं किया जाएगा केरल के CM office से जारी आदेश में कहा गया है कि आज सुबह 6 बजे से ट्रिपल रॉक डाउन यानि की ज्यादा प्रतिबंध तुरुवंतम पुरम में एक हफ़ते तक लागू रहेगा जुसके तहट सारवजनिक जगों पर एक साल तक मास्क पहनना जरूरी होगा यह कदम COVID-19 को फैलने से रोकने के लिए उठाए जार है केरल सरकार ने इसे लागू करने के लिए अपने आक्ट में बदलाफ किया है राजसरकार ने अपनी तरफ से यह भी कहा है कि नए नियम दूजलाई 2021 तक लागू कर दिये जाएंगे ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इससे बचाया जा सके भारत और अफगानिस्तान के भी सिख्षा के विकास के लिए हुए 5 समझोते कोविड-19 के माहौल के बीच सिख्षा विवसा को दुरूस्त करने के लिए भारत और अफगानिस्तान के बीच में 5 समझोते किये गया है जिसके तहट भारत, नुरस्तान, फरा, बदखशा और सभी प्रांतों में सिख्षा की बहतरी के मदद करेगा और इसके साथ ही भारतिय दूतावास की तरफ से इसकी जुआनकारी साजा कर दी गई है और कहा गया है कि यह समझोते अफगानिस्तान में भारत सरकार की ओर से कार्य वानवित उच्छ प्रभाव सामुदाइक विकास पर योज़्रा के तहत हुए है इन समझोतों के माध्यम से भारत ने अफगानिस्तान के साथ अपने विकास साज़िदारी को और मजबूत किया है इन पर भारतिया राजदूत विने कुमार अफगानस्तान के वित्तमंत्री उच्छा मंत्री अब्दुल तवाप और उच्छा मंत्री अब्दुल सुभान रौफ ने हस्ताक्षर भी कर दिया है चीन की नजर अब पूर्वी भुटान की जमीन पर भारत के साथ अपने सीमा तनाव को बढ़ाने के बाद चीन अभी भी रुकने का नाम नहीं ले रहा है अब चीन की नजर पूरवी भोटान की जमीन पर अड़ गई है जुसके बाद पडोसियों से सीमा विवाद शुरू होने के बाद चीन ने पहली बार इस बात की सहमती जताई है उसका भोटान के साथ पूरवी इलाके में सीमा विवाद जारी है चीन का यह ऐलान भारत के पूरवी मध्य और पश्च्रिमी इलाके में सीमा विवाद है वहीं भारत का नाम लिए बगैर चीन ने इशारो ही इशारो में कहा कि किसी भी तीसरे पक्ष को चीन भोटान सीमा विवाद में उंगली नहीं उठानी चाहिए भोटान के अधिकारियों के माने तो चीन और भ कोविड-19 के मदनजर लावोबंद में रेलवे का कारेबल 44,000 से खटकर 15,000 ही रह गया है परियोजनाओ का क्रिया नवियन एजेंसी डेडिकेटेड फ्रेंट कॉरिडर कॉर्परेशन लिमिटेड की तरफ से करवाये जाएगा अभी तक 7,000 प्रवासियों को वापस लाने मे सफल रही है इसके कारेस्थल पर श्रमिको की संख्या 15,000 से बढ़कर 22,000 हो गई है इसके साथ ही एजेंसी ने श्रमिको की बापसी स्तुविधा जनक बनाने के लिए जुला प्रसाशन को पत्र भी भेज दिया है और ठेकेदार के लिए ई-पास के भी इंतिजाम कर दिये है सुशान सिंग राजपूत के नाम दर्ज हुआ एक सितारा बॉलिवुट अभिनेता सुशान सिंग राजपूत के जाने के बाद सोशल मीडिया पर उनके प्रसंशक लगातार उनके पुराने वीडियो और फोटो शेयर कर उन्हें श्रधांजरी देने का काम कर रहे हैं जिस से रेजिस्टर भी करा लिया है सुशान सिंग राजपूत को अंतरिक्ष ग्यालेक्सी चांद तारों की काफी समझ थी और उन्हें इसका बहुत ज्यादा शौक भी था यहां तक कि उन्होंने चांद जमीन पर लाने के लिए टेलिस्कोप भी अपने घर में लगवा रखा हलाकि सुशान सिंग राजपूत के प्रसंशक द्वारा उठाए गया यह कदम बेहधी सराहनी है माना ज़ा रहा है प्रसंशक ने राजपूत के नाम पर एक तारह रजिस्टर करवा दिया है इसका सर्टिफिकेट अपतेजी से ट्रेंट कर रहा है शाहिद अफरीदी ने ए अपने ट्विटर अकाउंट पर डिखा है कि पाकिस्तान के खिलाफ हार के बाद भारते खिलाडी माफी मांगते थे इतना ही नहीं भारते टीम के ठीक ठाक पिटाई हमने कर दी है हर बार उनकी धुनाई के बाद टीम इंडिया के खिलाफ माफी मांग लेते थे वहीं भारत से उस दोरान बहतर नहीं कर पाते हैं तो वहां से निकलने का च्रालेंज जरूर होता है तो चले बढ़ते हैं आज की सवाल कि और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके इनुसार सुशान सिंग राजपूत को इनसाफ दिलवाने के लिए CBI जो आज का गठन करवाया जाना चाहिए या नहीं अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे योट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना भूले धन्यवाद